हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? एकदम मज़े में होगे। वैसे दोस्त, ये जो फ़ोन आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये है moto Edge 50 और इस फ़ोन को ना अराउंड मैं पिछले दो महीनों से एक प्राइमरी फ़ोन की तरह यूज़ कर रहा हूँ। एंड अगर आप लोग सोच रहे हो इस फ़ोन को बाय करने के लिए, थोड़ा रुक जाओ। आज की इस वीडियो में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस, कि वाकई में ये फ़ोन है कैसा, क्या प्राइस के अकॉर्डिंग ये फ़ोन अच्छा है, ख़राब है, आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। आपके सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। लेकिन हाँ, एक रिक्वेस्ट भी करता हूँ, अगर आपको ये वीडियो ना थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ दोस्त वीडियो को लाइक कर देना। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन एंड लुक के बारे में। फ़ोन देखने में काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ में आता है। फ़ोन को काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया गया है। वैसे फ़ोन का जो बैक पैनल है वो वीगन लेदर का है। टच करने में प्रीमियम फील तो देता है, लेकिन आप एक चीज़ नोटिस करोगे, मुझे फ़ोन को यूज़ करते करते दो महीने हो गए हैं एंड अभी तक वीगन लेदर गंदा नहीं हुआ है, क्योंकि मैंने बैक कवर लगाकर यूज़ किया है फ़ोन को। मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा कि जब भी इस फ़ोन को आप यूज़ कीजिएगा बैक कवर लगाकर यूज़ करना, नहीं तो आपके हाथ गंदे हैं और आप फ़ोन को विदाउट बैक कवर यूज़ कर रहे हो तो आपका बैक पैनल ना दो ही तीन दिन में गंदा हो जाएगा। वैसे फ़ोन को साइड से देखने पे ना फ़ोन ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है, एक एवरेज सा थिकनेस दिया गया है। वैसे साइड में जो ये फ्रेम है ना, ये फ्रेम मेटल का है, तो यहाँ पे जब फ़ोन को हम साइड से ग्रिप करके पकड़ते हैं ना, एक अच्छा ग्रिप बना रहता है, फ़ोन हाथ से बार बार फिसलता नहीं है। और फ़ोन लाइट वेट है, 180 ग्राम का वेट दिया गया है। फ़ोन ना हाथ में कैरी करने के बाद बिल्कुल लाइट फील होता है। नीचे की तरफ यहाँ पर सिम का ट्रे दिया गया है, डुअल सिम का ऑप्शन है, मेमोरी कार्ड के ऑप्शन को हटा दिया गया है, केवल आप एक साथ दो सिम कार्ड को यूज़ कर पाओगे। और फ़ोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट है डॉल्बी एटमॉस के साथ में। स्पीकर का जो साउंड क्वालिटी एंड लाउडनेस है ना, वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, काफ़ी लाउड आवाज़ करता है। एंड इसी के साथ यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का भी सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है। यहाँ पर मैं जितनी बार फिंगर को टच कर रहा हूँ ना, काफ़ी फास्टली फ़ोन ओपन हो रहा है। और ये जो कलर मेरे हाथ में देख रहे हो फ़ोन का, इस कलर का नाम है पिच फर्स्ट कलर। वैसे ये फ़ोन इंडिया के अंदर केवल एक ही वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, आठ दो सौ छप्पन, इसका कोई और वेरिएंट लॉन्च नहीं हुआ है। और अब बात करें फ़ोन के डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में, तो फ़ोन में 6.67 इंच की 1.5 के रेजोल्यूशन 10 बिट पीओलेड डिस्प्ले दिया गया है। साथ में 120 हर्ट्ज का सपोर्ट है, 1600 निट्स का ब्राइटनेस सेट किया गया है। तो आउटडोर में धूप के अंदर फ़ोन को यूज़ करते हैं ना, धूप के अंदर भी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा विजिबल रहता है, ब्राइटनेस को लेकर स्ट्रगल नहीं करना पड़ता। साइड में यहाँ पर बेजल्स और नीचे की तरफ चिन जो दिया गया है ना, वो काफ़ी ज़्यादा पतला है। इस वजह से फ़ोन के अंदर जब हम कोई मूवी या वीडियो एंजॉय करते हैं, यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। और 10 बिट डिस्प्ले दिया गया है, तो यहाँ पर जो कलर एक्यूरेशन है डिस्प्ले का, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड यहीं पर यूट्यूब के ऊपर कोई वीडियो प्ले करते हैं तो यहाँ पर लास्ट फोर के एच डी आर वीडियो का सपोर्ट है।
यहाँ पे ना कोई एच डी आर वीडियो को प्ले करते हैं तो यहाँ पर वीडियो ग्लिच नहीं करता, लेकिन वीडियो प्ले करने के बाद ना बीच बीच में हल्का हल्का फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलता है। एंड एक चीज़ तो मैं मिस ही कर रहा हूँ डिस्प्ले के बारे में, फ़ोन का डिस्प्ले साइड से कर्व्ड है तो कोई चीज़ स्लाइड करते हैं एक अच्छा इफेक्ट देखने को मिलता है। मेरे हिसाब से पिछले दो महीनों में मैंने डिस्प्ले को लेकर नोटिस किया है ना कि फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है प्राइस के हिसाब से। और अब फाइनली बात करें फ़ोन के कैमरा क्वालिटी के बारे में, तो फ़ोन के बैक साइड में ना ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी दिया गया है। तो सबसे पहले ना आप मेन कैमरे के फोटो सैंपल देखिए, जो हमने फोटो मेन कैमरे से क्लिक किया हुआ है। मेन कैमरे से काफ़ी परफेक्ट क्वालिटी के पिक्चर आ रहे हैं। फुल लाइटिंग और एचडीआर को काफ़ी प्रॉपर तरीके से बैलेंस कर रहा है। स्किन टोन भी एक हद तक ओरिजिनल है, बट एक चीज़ आप नोटिस करोगे ना कि जितने भी फोटो हमने मेन कैमरे से यहाँ पर क्लिक किए हुए हैं, सारे फोटो के अंदर आपको हल्का हल्का कलर बूस्टिंग दिखाई देगा। फोन हल्का सा कलर को इन्हेंस कर दे रहा है। बाकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, डिटेल काफ़ी बेटर शो हो रहा है। और जैसा कि अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस का भी सपोर्ट है, तो यहाँ पर भी हमने फोटो क्लिक किया, यहाँ पर भी नोटिस करोगे डिटेल काफ़ी बेटर है। मतलब 13 मेगापिक्सल के हिसाब से जो डिटेल होना चाहिए अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस पे, वो क्वालिटी शो हो रहा है। और एक दो फोटो हमने टेलीफोटो लेंस पर भी क्लिक किया, यहाँ पर आप नोटिस करोगे ना टेलीफोटो लेंस पर जो भी फोटो हमने क्लिक किया है काफ़ी बेटर डिटेल है, काफ़ी बेटर क्वालिटी है। और इसी के साथ फ्रंट में यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। एक दो सेल्फी भी हमने यहाँ पर क्लिक किया, सेल्फी के अंदर भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, काफ़ी बेटर डिटेल शो हो रहा है। और इसी के साथ कुछ फोटो सैंपल हमने नाइट के अंदर भी क्लिक किया। अब यहाँ पर आप नोटिस करोगे कि जो भी फोटो हमने नाइट के अंदर क्लिक किया है, चाहे वो बैक कैमरा हो चाहे वो सेल्फी कैमरा हो, दोनों ही साइड बैक कैमरा और सेल्फी कैमरे से नाइट के अंदर फोटो काफ़ी तगड़े क्वालिटी के आ रहे हैं। मतलब फ़ोन लाइटिंग को भी काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस कर रहा है और डिटेल भी काफ़ी बेटर है नाइट में। सेल्फी के अंदर भी डिटेल काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर बैक कैमरे में भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। और जैसा कि इस फ़ोन को मैं पिछले दो महीनों से यूज़ कर रहा हूँ, तो बात करें फ़ोन के परफॉर्मेंस के बारे में, इस फ़ोन के अंदर इनबिल्ड किया गया है सेवन जेन वन प्रोसेसर को। मैंने पिछले दो महीनों के अंदर ना फ़ोन के अंदर नोटिस किया कि एक अच्छी खासी मल्टीटास्किंग कर सकते हैं एंड कुछ नॉर्मल एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो काफ़ी फास्ट एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। लेकिन जैसे ही कोई हैवी एप्लीकेशन ओपन करते हैं जैसे कैमरा, तो यहाँ पर देखोगे ना टाइम लग रहा है, एक दो सेकंड बाद कैमरा ओपन हो रहा है, कभी-कभी तो पाँच सेकंड बाद छः सेकंड बाद कैमरा ओपन होता है। तो मोटो को इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए कि हैवी एप्लीकेशन ओपन करने में ना डिले हो रहा है। बाकी नॉर्मली फ़ोन यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, कहीं पर भी फ्रेम ड्रॉप नहीं होता। और बात करें गेमिंग एक्सपीरियंस के बारे में, तो यहाँ पे फ़ोन के अंदर अगर बीजीएमआई प्ले करते हैं तो ग्राफिक्स को यहाँ पे एच डी आर पे करके और एफ पी एस को अल्ट्रा पे करके गेमिंग कर पाएंगे। गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेटर है, यहाँ पर गेम खेलते वक्त कहीं पर भी लैगनेस देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ दोस्त, एक प्रॉब्लम है फ़ोन के अंदर कि फ़ोन नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा हीट होता है, फ़ोन के अंदर हीटिंग प्रॉब्लम है। और पिछले दो महीनों से मैं फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक ये हीटिंग प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है।
एंड एक मेजर प्रॉब्लम ये है दोस्त कि फ़ोन का जो ये फ्रेम है साइड में, ये मेटल का दिया गया है, तो जब फ़ोन हीट होता है ना तो हीटनेस हमें साइड साइड में भी महसूस होता है। और फ़ोन के अंदर जो ये हीटिंग प्रॉब्लम है, इस हीटिंग प्रॉब्लम को ना अपडेट से ही ठीक किया जा सकता है। लेकिन आप विश्वास नहीं करोगे कि दो महीनों के अंदर अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है। मोटोरोला का मुझे यही चीज़ ख़राब लगता है कि ये जल्दी अपडेट नहीं देते। इन चीज़ों पे ना मोटोरोला को थोड़ा ध्यान देना चाहिए। और दोस्त ये फ़ोन I P sixty eight के रेटिंग के साथ में आता है, मतलब फ़ोन पानी में गिर गया या फ़ोन के ऊपर थोड़ा बहुत पानी गिर गया तो ये मैनेज कर लेगा। अब मैंने आपको बता दिया तो ऐसा मत करना कि इसे पानी में डुबो डुबो के चेक करना, पानी जा भी सकता है और सर्विस सेंटर वाले रिपेयर नहीं करेंगे, पैसा लगेगा। बाकी फ़ोन के अंदर सोलह फाइव जी के बैंड दिए गए हैं, फाइव जी नेटवर्क पर दो सौ एम बी, तीन सौ एम बी पर सेकेंड की स्पीड मिल जाती है। साथ में फ़ोन के अंदर फोर जी करियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट है। एक चीज़ थोड़ा सा ख़राब लगा कि कॉल पर बात करते हुए कॉल रिकॉर्डिंग करोगे अनाउंसमेंट होता है। बाकी यहीं पे फ़ोन का जो यूआई और एनिमेशन है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, एक भी फालतू के ब्लॉटवेयर नहीं दिए गए हैं। और फिलहाल ये फ़ोन एंड्रॉयड 14 के अपडेट के साथ में चल रहा है। और इसी के साथ फ़ोन के अंदर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है 68 वॉट के चार्जर के साथ में। मैंने दो महीनों के अंदर नोटिस किया है कि फ़ोन का बैटरी बैकअप ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सिंगल चार्ज करने के बाद फ़ोन, अगर आप फ़ोन को नॉर्मली यूज़ करते हो 12 घंटा 13 घंटे का बैकअप बड़े आराम से मिल जाएगा। लेकिन फ़ोन को अगर आप बहुत हार्ड यूज़ करते हो, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो फ़ोन को, तो आपको छः घंटे सात घंटे का बैकअप मिल जाएगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि फ़ोन को आप कैसे यूज़ करोगे, जिस हिसाब से यूज़ करोगे वैसा बैटरी बैकअप आपको देखने को मिलेगा फ़ोन में। सो फाइनली दोस्त यही थी एक छोटी सी वीडियो इस स्मार्टफोन के review के ऊपर। इस वीडियो में मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है कि वाकई में ये फ़ोन मुझे दो महीनों के अंदर कैसा लगा, सब कुछ इसके अंदर कैसा दिया गया है। मैंने दो महीनों के अंदर दो प्रॉब्लम नोटिस किया। पहला तो ये फ़ोन हीट हो रहा है और दूसरा प्रॉब्लम ये है कि फ़ोन के अंदर ना फोर के एच डी आर वीडियो को प्ले करते हैं तो वीडियो के बीच बीच में ना हल्का हल्का फ्रेम ड्रॉप होने लगता है। ये दो प्रॉब्लम इस फ़ोन के अंदर है, बाकी सब कुछ ठीक है फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर इन दोनों प्रॉब्लम से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हो, और अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप खुद समझदार हो। चलिए दोस्त, मैं आप लोगों को मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा प्लीज़ लाइक कर देना मेरे इतने ज़्यादा मेहनत के लिए।